हेलो फ्रेंड, आप लोग सोच रहे होंगे आज Sangeeta Cooking में ये क्या बन रहा है, तो मैं बताती हूँ। कभी-कभी क्या होता है, हम हमारे घर कोई आए या हम खुद भी मार्केट से रसगुल्ले लेके आते हैं, वो बिल्कुल स्पंजी नहीं होता है और वो टाइट होते हैं तो किसी को खाने में अच्छा नहीं लगता है। तो और खाने की चीज़ है तो उसे हम फेंक भी नहीं सकते। तो चलिए उससे क्यों ना हम रस rasmalai बना के तैयार कर लें और बिल्कुल मार्केट की तरह ही मैं rasmalai बना के दिखाऊंगी। तो इसके लिए हमें क्या-क्या करना होगा ये मैं आपको दिखाती हूँ और एक बार आप मेरी तरफ से ज़रूर बना के देखिएगा। और अगर आपको हमारी ये रेसिपी पसंद आएगी तो प्लीज़ लाइक सब्सक्राइब करना ना भूलें और प्लीज़ प्लीज़ वीडियो को फुल वॉच करें। और जो लोग हमारे वीडियो देख रहे हैं और जो उन्होंने सब्सक्राइब नहीं किया तो प्लीज़ सब्सक्राइब करने ज़रूर कर लें, क्योंकि आपका एक सब्सक्राइब हमारे लिए बहुत काम आएगा। और वीडियो को फुल वॉच ज़रूर करें। तो चलिए फ्रेंड, मैं बताती हूँ उसे मैंने कैसे बनाया और बिल्कुल टेस्ट स्वाद जो है इसका मार्केट जैसा होगा। ये थोड़ी देर में काफ़ी गाढ़ा हो जाएगा। तो इसके लिए हमने क्या किया है, एक लीटर दूध ले लिया और दूध को हमें ना तो ज़्यादा गाढ़ा करना है ना ही जलाना है। तो ये दूध एक लीटर से थोड़ा कम ही होगा। तो इसे क्या करना है, हमें बस बॉयल कर लेना है और अच्छी तरह से इसमें बॉयल आने लगे तभी इसमें हम, हम क्या-क्या डालेंगे वो मैं अभी आपको दिखाती हूँ। देखिए, तो इसके लिए हमने क्या-क्या लिया है सामग्री, बहुत ज़्यादा सामग्री की भी आवश्यकता, तो अब मैं दिखाती हूँ हमारे सामग्री क्या लगे। इसके लिए हमने ले लिया टू टेबल स्पून चीनी और कुछ ड्राई फ्रूट जैसे काजू, किशमिश, पिस्ता, आपकी जो इच्छा आप लीजिए। और ये हमने ले लिया और ये हमने ले लिया एक चम्मच कॉर्नफ्लोर और एक चम्मच दो, दो चम्मच।
वो दो
और ये थोड़े से हमने केसर भी ठंडे पानी में भिगा के रखा है। और ये देखिए, ये हमने इतने रसगुल्ले बनाने हैं। क्वांटिटी आपने अनुसार बनाइए, आपको जितना इच्छा हो आप उतना ही उतना बनाइए। तो और जब हम और जब हमें कस्टर्ड पाउडर और कॉर्नफ्लोर को डालना हो तो उस वक्त हम पानी, गर्म पानी नहीं, और उसी में उस घोल को अच्छी तरह से घोलेंगे ताकि उसमें कोई लम्प न रहे।
डाल देंगे, वो भी ठंडा।
और फिर इसमें हम दूध में अप्लाई करेंगे। तो देखिए, जैसे हमारा दूध खौलने लगे तो इसमें हम सारे रसगुल्लों को डाल देंगे। rasgulla आप अपने क्वांटिटी के अनुसार डालिए, आपको जितनी घर में रिक्वायर हो आप उस हिसाब से बनाइए या जितनी बची हो उस हिसाब से बनाइए। तो ये सबसे पहले हमने इसमें rasgulla डाला और इसके साथ ही हमने जो चीनी रखा था वो डाला। चीनी ऑप्शनल है, आपकी इच्छा हो तो डालें, अन्यथा ना डालें, वो ऐसे भी मीठी लगेगी।
और अब हमें क्या करना है, इसमें ड्राई फ्रूट डाल देना है और जो थोड़ी सी ड्राई फ्रूट हमने बचा भी ली। और इसे देखिए, इसके, इसे हमें अब अच्छे से चलाना है, बस इसे अच्छे से बॉयल होने देना है। इसमें rasgulla का देखिए स्पंजी भी हो जाएगा और खूब बड़ा बढ़िया फूल के और भी इसका साइज़ बड़ा हो जाएगा। तो देखिए हमारा rasgulla जो है अच्छे से इसमें पक रहा है। और अब हमें क्या करना है, इसमें हम तो हमें जो कॉर्नफ्लोर और कस्टर्ड रखा है उसमें हमें ठंडा पानी डालना है और उसे अच्छी तरह से हमें मिलाना है ताकि उसमें कोई लम्स ना रहे। तो और हमेशा ध्यान रखें इसे ठंडे पानी से ही मिलाएं, ना गर्म पानी डालें और ना ही इसमें दूध डालें। तो देखिए हमने इसे अच्छे से मिला लिया। और ये ध्यान देने वाली बात है कि जब भी हम इस अब दूध में डालेंगे तो बस एक एक चम्मच थोड़ा थोड़ा करके इसे हमें डालना है और चलाते जाना है, क्योंकि इसमें ताकि ये दूध में अंदर जाके चिपक ना जाए। जो लोग कस्टर्ड बनाते हैं उनको पता है कि थोड़ा सा भी ज़्यादा होने से ये तुरंत में नीचे चिपक भी जाएगा और तुरंत बहुत ज़्यादा गाढ़ा हो जाएगा। तो हमें देखते हुए इसमें थोड़ा थोड़ा डाल डाल के और तब इसे मिलाते जाना है। तो देखिए मैं लास्ट में बचा हुआ थोड़ा सा वो भी डाल दी हूँ और दूध भी हमारा कितना गाढ़ा दिखने लगा और बिल्कुल बाजार मार्केट वाला टेस्ट ये rasmalai आपको देगा। आप सोच रहे होंगे तो अब आपको समझ में आएगा कि मार्केट में जो बनाता है वो रबड़ी दिखता है, वो रबड़ी नहीं होता। और अब हम इसी में तो आधा केसर डाल देंगे और आधे केसर को हम बचा लेंगे। तो और मार्केट में जो हम सोचते हैं कि वो रबड़ी बना के देते हैं, नहीं बना के देते, वो उसमें यही डालते हैं कॉर्नफ्लोर और साथ में वो इस कस्टर्ड मिला के ही डाल डालते हैं। तो देखिए कितना बढ़िया गाढ़ा तैयार हो रहा है। तो और अब हमें क्या करना है, इसे अच्छे तरह से बॉयल होने देना है और जैसे ही बॉयल हो गया बिल्कुल धीरे धीरे चलाना है और अब हम गैस के फ्लेम को बंद कर देंगे। तो देखिए मैं आपको दिखा रही हूँ ये कितना गाढ़ा हो गया। और ऐसा है कि इससे ज़्यादा टाइम रखना भी नहीं है क्योंकि ये जब ठंडा होगा तो और भी गाढ़ा हो जाएगा। तो देखिए मैं दिखाती हूँ rasgulla के कितना स्पंजी हो गया, जो इतना टाइट नज़र आ रहा था। तो ये देखिए तैयार हो गया हमारा rasmalai. और अब मैं गैस को बंद कर देती हूँ और उसे थोड़ी देर ठंडा होने लग देती हूँ। तो आपको हमारी बनाई rasmalai कैसी लगी प्लीज़ आप हमें कमेंट बॉक्स में ज़रूर बताएंगे और बताएं, ज़रूर बताएं कि क्या ये इसकी रबड़ी जो है मार्केट की तरह बनी है। तो प्लीज़ प्लीज़ कमेंट सेक्शन में आप ज़रूर बताएं। Thank.